हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? Welcome to Shiksha Dham, मैं Anuj Kumar Singh. आज पहले की तरह एक बहुत सिंपल तरीके से और आसान चैप्टर स्टार्ट करेंगे। चैप्टर का नाम है dissolution of partnership firm. ये आपके एग्जाम में सिक्स मार्क्स का आएगा, तो अच्छे से स्टार्ट करते हैं, ध्यान से पढ़ेंगे और बहुत ही सिंपल तरीके से हर बार की तरह। तो स्टार्ट करते हैं, चलिए dissolution of partnership firm. तो एक हमने रियलाइजेशन अकाउंट बनाना है, दूसरा इसके साथ साथ मैंने दूसरा नाम लिखा था वहां पे पार्टनर्स कैपिटल।
इसी के साथ।
पार्टनर्स कैपिटल मैं दो पार्टनर मान के चल रहा हूं क्योंकि स्पेस पूरा यूज हो पाएगा, मैं अच्छे से एक्सप्लेन कर पाऊंगा यहां पे, तो यहां आ जाएगा पार्टनर्स कैपिटल। तीसरा मैं यहां पे लिख देता हूं या तो बैंक अकाउंट या कैश। इतना सिंपल है ना, बैंक या कैश कुछ भी हो सकता है। आपको बस पहले समझना है करना क्या है। वैसे जो हमने पहले आधे घंटे, 20 मिनट, 15 मिनट जो भी लगाया हमने व्हाटएवर, वो वेस्ट नहीं होने वाला, वो यहां यूटिलाइज हो जाएगा प्रॉपर तरीके से। आपको समझ में आएगा अरे ये चीजें तो पहले अभी देखा ही था। रियलाइजेशन अकाउंट में सारे एसेट्स को आपको बेचना है, ठीक है ना, सारे एसेट्स को बेचना है। मैं पार्टनर मान लेता हूं एक्स और वाई। तो सर जब सारे एसेट्स को बेचेंगे तो मुद्दे की बात है, पहले आपको पता तो है कौन सा एसेट्स बेचना है। आप दूसरे का एसेट्स उठा के थोड़ी ना बेच दोगे, आपको पहले पता होना चाहिए कि आपको कौन सा एसेट्स बेचना है। तो पहले लिस्ट बनाओ। तो लिस्ट बनाने के लिए आपके बैलेंस शीट में जो एसेट्स है उसमें ढूंढ ढूंढ के निकाल लो। तो लिस्ट बनाएंगे, सबसे पहले यहां पे लिखेंगे to sundry asset. Sundry assets का मतलब सारे एसेट्स। क्या हम इन एसेट्स को यहां पे लिखने का मतलब बेच रहे हैं? नहीं, पहले पता कर रहे हैं कि ये एसेट्स हमारे पास है और इसको बेचा जाएगा। तो कौन कौन सा एसेट्स हो सकता है? बिल्डिंग,
मशीन मशीन
स्टॉक हो सकता है,
बहुत सारे।
मशीनरी हो सकता है,
प्लांट
डेटर हो सकता है, और डेटर के ब्रैकेट में मैं ग्रॉस लिख रहा हूं, इसको मैं समझाऊंगा अभी क्या है ये। पेटेंट हो सकता है, गुडविल हो सकता है। और ये पता है कहां मिलेंगे आपको? बताओ कहां मिलेंगे ये?
बैलेंस शीट
बैलेंस शीट में। जो क्वेश्चन में बैलेंस शीट दे रखा है उसके अंदर मिलेगा आपको ये। तो जो भी एसेट साइड में, तो क्या मैं यहां कैश लिख लूं?
नहीं।
नहीं, क्योंकि लिस्ट वही तैयार कर रहा हूं जिसे मुझे बेचना है।
बेचना है।
कैश तो बेचना ही नहीं है। क्या प्रॉफिट एंड लॉस का बैलेंस लिख लूं यहां? नहीं लिखूंगे। क्या एडवर्टीजमेंट सस्पेंस लिख ले? नहीं लिखना है यहां पे। और क्या हो सकता है सर? बड़े सारे एसेट्स हो सकते हैं, एसेट्स की कोई लिमिट नहीं है। बीआर। और क्या हो सकता है? और हो सकता है हमारा, मान लेते हैं बीआर के अलावा देखा जाए फर्नीचर भी हो सकता है, लेकिन मैं बहुत सारा पॉइंट ना लिख के करे, मैंने एक्सेट्रा यहां पे थोड़ा सा लिख दिया, समझ में आया? तो सारे एसेट्स मैंने यहां पे लिख लिए हैं, ये लिस्ट तैयार किया है। ऐसे ही हमें लिस्ट तैयार करना होगा जी लाइबिलिटी का भी। सर लाइबिलिटी का लिस्ट तैयार कहां करेंगे? बाय साइड में। बाय साइड में तैयार करेंगे। बाय साइड में क्या लिखूंगा मैं? सन्ड्री। और जिन लाइबिलिटी को मैं पैसे दूंगा पहले उसी का नाम लिखूंगा। तो किसको दे सकते हैं? क्रेडिटर। और किसको दिया जा सकता है? बिल्स पेबल। और किसको दिया जा सकता है? Bank loan. ये जी हमने यहां पे लिखा। आप इसे ध्यान से देखोगे तो ऐसा मतलब ही नहीं है भूल जाओ और क्वेश्चन समझ में नहीं आया आपको, मतलब ही नहीं होता कि क्वेश्चन समझ में नहीं आए अगर ध्यान आपका यहां पे है तो। ये सारा हमने लिख लिया। क्या हमने लाइबिलिटी का पेमेंट किया है? ये नहीं, यहां पे लिखा है। क्या लाइबिलिटी में इतने ही होते हैं और भी होते हैं? क्या क्या हो सकता है? हो सकता है कैपिटल, हो सकता है रिजर्व एंड सरप्लस। तो इसे यहां नहीं लिखना क्योंकि यहां से पेमेंट नहीं होगा। तो मैंने एसेट्स में से कुछ बातें छोड़ दी है। क्या क्या छोड़ दिया? कैश का बैलेंस जो यहां आ जाएगा, किस नाम से आ जाएगा? बैलेंस बीडी के नाम से आ जाएगा, है ना। अब और भी एसेट्स में से दो बातें मैंने लिखवाया था, छोड़ा है। क्या? प्रॉफिट एंड लॉस का बैलेंस यहां आ जाएगा, लॉस का बैलेंस बढ़ जाएगा।
एडवर्टीजमेंट सस्पेंस
और क्या आ जाएगा हमारा? एडवर्टीजमेंट सस्पेंस। सर रेशो कौन सा होगा, गेनिंग या सेक्रीफाइस?
गेनिंग होगा।
यहां ना तो गेनिंग है, ना सेक्रीफाइस है, ना कोई आ रहा है ना कोई जा रहा है, बस बिजनेस बर्बाद हो रहा है। यहां पे बिजनेस बंद हो रहा है, तो एक ही रेशो होगा जो दे रखा है, उसे ओल्ड भी नहीं बोलूंगा, नया नहीं, जो रेशो दे रखा है उसमें बांट देंगे, ठीक है ना। तो स्टार्टिंग से देखो दो हिस्सा तो मेरा इतना आसान हो गया, सरदर्द खत्म हो गया। न्यू रेशो निकालना सीखना नहीं निकालेंगे, मतलब ही नहीं है, कोई ना तो जाएगा ना तो कोई आएगा, सभी जा रहे हैं यहां तो। कोई गुडविल का ट्रीटमेंट है ही नहीं जी, कहां से गुडविल कौन लेगा नहीं लेगा कोई मतलब नहीं है, सब पार्टनर जा रहे हैं। एसेट्स खत्म हो गया। आप देखो बैलेंस शीट आप देखोगे ना तो बैलेंस शीट में कुछ नजर नहीं आएगा आपको, सारा बैलेंस शीट खत्म कर दिया मैंने। लाइबिलिटी साइड में आपको नजर आएगा, क्या नजर आएगा? कैपिटल, क्योंकि अभी नहीं लिखा तो कैपिटल कहां लिख देंगे हम? बाय बैलेंस बीडी, स्टार्टिंग में तो बीडी लिखना पड़ेगा जी। और क्या आ जाएगा? बाय रिजर्व किस रेशो में? जो रेशो दे रखा है। और क्या आ जाएगा? वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व। इसके ऊपर अलग से क्लास लेनी पड़ेगी मुझे, मैं इसको अलग से कराऊंगा, स्टार बना देते हैं ये, ठीक है ना। ये जी रिजर्व बढ़ गया। अब बैलेंस शीट पूरा खत्म, दुकान में कोई सामान नहीं है ना लाइबिलिटी ना, अभी पेमेंट नहीं हुआ है, अभी लिखा है हमने। अब पेमेंट करना है। अब बताओ बिल्डिंग एक लाख का है, कितने का बिल्डिंग बिकेगा? ये हम कोई मेथड नहीं है, ये क्वेश्चन में ऑक्शन के टाइम पे पता चलेगा, ठीक है ना। कोई मेथड तो है नहीं कि भाई एक लाख का बिल्डिंग है डेढ़ का बेच दो। तो ये सारी बातें जो एसेट्स कितने कितने का बिकेगा ये बैलेंस शीट के नीचे बताएगा, जिसको हम बोलते हैं एडजस्टमेंट, ठीक है ना। तो अब जब एसेट्स बेचने की बात चल रही है तो एसेट्स को जो बेचा जाएगा ना वो दो तरीके से बेचा जा सकता है। तीन तरीके बोलता हूं मैं एसेट्स को बेचने की बात अगर चल रही है तो मैं अगर एसेट्स की बात करूं ना तो एसेट्स के तीन तरीके से खात्मा हो सकता है, एसेट्स तीन तरीके से हमारे पास से जा सकता है। एक, वो कूड़ा कबाड़ा हो गया, बिक ही नहीं रहा वो, ठीक है, तो क्या उसे बेच पाएंगे हम? नहीं। तो यानी एक तो नॉट सोल्ड, बिकेगा ही नहीं जी ये। दूसरा हो सकता है बिकेगा, तो सर जब बिकेगा तो बिकने के अंदर क्या होगा, या तो मैं किसी बाहर वाले को बेच दूंगा या पार्टनर बोलेगा मुझे ही दे दो, मैं ही खरीद लेता हूं, ठीक है ना। क्योंकि कई बार एसेट्स होता है ना, आप देखोगे ना ऑफिसेस वगैरह में जब दिवाली के टाइम पे साफ सफाई होते हैं, आपकी कोई अगर गवर्नमेंट जॉब में काम कर रहा हो या प्राइवेट में, तो मालिक ने बोला यार लैपटॉप तो पुराना हो गया सबको बेचो, तो जो काम कर रहा होगा बोलेगा यार हमें भी दे दो, तुम कितने का बेच रहे हो? उसने बोला पाँच हजार में बेच के हटाओ इसे, और पाँच हजार का बड़ा सस्ता है, मुझे दे दो, हम खरीद लेते हैं। तो वहां का एम्प्लॉय खरीद लेता है ना उसको और अपने घर पे दे देता है, बच्चे वगैरह इस्तेमाल कर लेते हैं। वो चीज बाहर खरीदने जाओ तो शायद आपको पच्चीस से तीस का मिले। तो सेम ऐसे जब एसेट्स बिक ही रहा है तो पार्टनर बोलेगा अरे एसी ले जा रहे हो, एसी क्या करोगे बाहर बेच के, मैं अपने घर में लगा लूंगा, मुझे ही दे दो ये, ठीक है ना। तो यहां हो सकता है एसेट्स को या तो मैं बैंक से सोल्ड कर दूं या फिर पार्टनर ले जाएगा, है ना, दो पॉसिबिलिटी है, या तो बैंक से सोल्ड होगा या पार्टनर ले जाएगा। अब आप देखना जब बेचना होगा ना तो हम इधर से बेचेंगे, बाय से, बाय से बेचेंगे। बाय से जब बेचा जाएगा तो बाय क्या लिखेंगे हम, बैंक। अगर आपने बैंक अकाउंट बनाया तो यहां लिखना बैंक, क्योंकि ये पैसा बेच के यहीं पे तो लाओगे आप। अगर ये कैश अकाउंट बना रहे हो तो क्या लिखना, कैश। और अगर जो क्वेश्चन बोल दे वही लिखोगे फिर तो। अब एसेट्स को बेचते हैं, बिल्डिंग बेच रहे हैं, यहां लिख दो जी बिल्डिंग बिक गया, कितने का बिका, यहां पे मैंने तो लगा दिया एक्स एक्स, लेकिन बिल्डिंग क्वेश्चन में बताएगा कितने का बिक रहा है। जी स्टॉक को भी बेचना है, ठीक है जी बेच दो स्टॉक को, कोई दिक्कत नहीं है। मशीनरी को बेचना है, मशीनरी बेच दो।
अब यहाँ डेटर ग्रॉस लिखा है, तो जी डेटर को ना बैलेंस शीट में बड़े स्टाइलिश तरीके से दिखाते हैं लोग बाग, पहले डेटर उसके नीचे प्रोविजन माइनस करके। तो यहाँ बच्चा कंफ्यूज हो जाता है, सर हम माइनस करने के बाद वाला लिखें यहाँ पे या माइनस करने से पहले वाला। तो ग्रॉस का मतलब होता है जिसमें से माइनस ना हुआ हो। तो यहाँ पे जो डेटर आएगा ना, आपने देखा होगा बैलेंस शीट में, जैसे मान लेते हैं ये बैलेंस शीट है, बैलेंस शीट के एसेट्स में देखा होगा डेटर इधर लिखा है, इसके नीचे माइनस प्रोविजन करके बड़े सारे देखें, यहीं पे लिख के इधर बाहर लिख देते हैं। तो आपको कौन सा लिखना है, जैसे मान लो ये हजार है और प्रोविजन सौ है, तो यहाँ आपने हजार लिखना है। तो सर ये प्रोविजन कहाँ जाएगा, इसके लिए देखो मैंने यहाँ थोड़ा जगह छोड़ा हुआ है, by provision for doubtful debt. समझे बात? ग्रॉस लिखने का मतलब समझ में आया क्या हुआ? यहाँ पे कौन सा आ जाएगा डेटर हमारा, यहाँ पे पूरा ओल्ड मतलब, और उसका प्रोविजन इधर आ जाएगा। सही, ठीक है। सेम ऐसे पेटेंट की बात करते हैं जी, पेटेंट बिकी नहीं रहा, बहुत लोगों को बोला खरीद लो मेरा पेटेंट, मैंने बहुत अच्छा फॉर्मूला बनाया, बोला कोई फायदा नहीं, हम नहीं खरीद रहे, तो पेटेंट बिकी नहीं रहा। तो कैसे पता चलेगा पेटेंट नहीं बिक रहा? एडजस्टमेंट बोलेगा, एडजस्टमेंट कुछ नहीं बोलेगा, पेटेंट के बारे में साइलेंट है एडजस्टमेंट। तो जिस एसेट्स के बारे में क्वेश्चन चुप है आप समझ लेना बिका ही नहीं है। और जब नहीं बिका तो इधर लिख के जीरो लिखने का फायदा नहीं है, कहीं इधर लिख के आप दिखाओ जीरो नहीं बिका, हमें पता है ये नहीं बिका है, जीरो लिख रहे हैं, नहीं, उसे छोड़ दो। अब मान लेते हैं हमारे पास एक एसेट है गुडविल, गुडविल पार्टनर बोलता है कि मैं अपना अलग दुकान खोलूँगा, मैं ले जा रहा हूँ इसको गुडविल। तो यहाँ पे अगर गुडविल कोई पार्टनर ले जाएगा, मान लेते हैं एक्स ने बोला कि मैं ले जाऊँगा, तो मैं लिखूँगा एक्स कैपिटल, क्या लिखूँगा? एक्स कैपिटल और ब्रैकेट में गुडविल, यानी कौन ले गया? पार्टनर ले गया। पार्टनर का नाम क्या है? एक्स। बी आर बोल रहा है वाई, मैं ले जाता हूँ, ठीक है जी, बाय साइड में ही आएगा, लेकिन यहाँ पे क्या लिखेंगे? वाई का कैपिटल और ब्रैकेट में बिल्स रिसीवेबल। समझ में आई बात आपको? ठीक है। एक और पॉइंट यहाँ डाल देता हूँ, इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट के अंदर भी बड़ा एक ना कॉन्सेप्ट आ जाता है, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड वाला भी आ जाता है, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व वाला जो बोलते हैं। तो जी इन्वेस्टमेंट वाला जब आएगा ना, तो इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व पहले रिटायरमेंट में, एडमिशन में आपका या फिर डेथ वाले में पार्टनर्स कैपिटल में बांट दिया जाता था, अब नहीं बटेगा डिसोल्यूशन में। पहली बात ध्यान रखना, जो इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व होगा ये बाय साइड में आ जाएगा इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व, कितने का भी हो उससे मतलब नहीं है, मार्केट वैल्यू बुक वैल्यू कुछ भी नहीं, कोई काम ही नहीं है जी यहाँ पे। तो, तो यहाँ पे आ गया इन्वेस्टमेंट, और इसका इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व कहाँ आ जाएगा? सबसे ऊपर आ जाएगा। कोई दिक्कत यहाँ तक? कोई भी दिक्कत नहीं है। तो जी इन्वेस्टमेंट भी बेच देते हैं, यहाँ लिख दिया मैंने इन्वेस्टमेंट।
अब ये जितने भी एसेट्स बिके एक बार चेक भी कर लेना है आपने, ऐसा नहीं कि बस हो गया क्वेश्चन खत्म, एक बार चेक कर लो क्रॉस वेरीफाई। बिल्डिंग हाँ जी बिक गया है, स्टॉक जी बिक गया है, मशीनरी भी बिक गया है, डेटर, डेटर तो है ही नहीं, क्वेश्चन में भी नहीं बोला तो समझ लो नहीं बिका होगा, डेटर सारे मर गए होंगे, ठीक है ना, नहीं बिका भाई डेटर तो क्या कर सकते हैं। पेटेंट नहीं है यहां पे, क्वेश्चन में फिर ढूंढो, क्योंकि कई बार क्या होता है हमसे छूट गया हो किसी एडजस्टमेंट में, ढूंढ लो पेटेंट के बारे में कहीं कुछ बोला तो नहीं है, नहीं है, नहीं बिका जी। गुडविल अच्छा पार्टनर ले गया हो गया, बीआर पार्टनर ले गया हो गया, इन्वेस्टमेंट बिक गया, यानी सारा काम कर चुका है। इसलिए क्रॉस वेरीफाई मैं करवा रहा हूं, क्या पता आपके दिमाग से डेटर वाला एडजस्टमेंट रह गया हो, तो जब यहां क्रॉस वेरीफाई करोगे तो एक बार देखोगे दोबारा एडजस्टमेंट में कहीं है तो नहीं, और अगर मिल गया तो मान समझ लो आपका क्वेश्चन का आंसर गलत होते होते बच जाएगा, ठीक है ना। तो ये सारे एसेट्स क्या करें, मैंने बेचे। अब बताओ ये सारी बातें जो मैंने करा है इसका मतलब क्या है, एसेट्स को मैंने बेच दिया है। कहां लिखा होगा, कौन सी किताब में लिखा होगा, ये एडजस्टमेंट में लिखा होगा, अरे उसी क्वेश्चन पेपर में होगा, दूसरी किताब नहीं देखना आप लोगों। <laughs> तो बैंक के नीचे सारे ये जो बेचे हैं इससे आपको पैसे मिले होंगे, तो पैसे मिले होंगे तो जेब में लेके नहीं घूमना, बैंक में अकाउंट में जमा कराओ। किस नाम से, रियलाइजेशन से आया है पैसा और सन्ड्री एसेट्स का आ गया, क्योंकि हर एडजस्टमेंट के डबल एंट्री तो करना ही पड़ता है। तो ये सारा एसेट्स बिका, पैसा आया जेब में, आपने जेब में नहीं रखना, यहां मैंने जमा कर दिया। ये पर्टिकुलर अमाउंट, ये सब चीजें तो आपको पता ही है, इसमें क्या टाइम वेस्ट करना। अब ये पार्टनर ले गए उठा के, तो पार्टनर पैसे नहीं देंगे, पार्टनर बोलेंगे भाई मुझे आज ना कल तो आप फाइनल पेमेंट जब होगा तब बता देना, तब कर लेंगे। तो पार्टनर जब उठा के कोई एसेट्स ले जाएगा तो उसका कैपिटल क्या हो जाएगा, कम। हम टू साइड में लिख देंगे टू रियलाइजेशन, और गुडविल कौन ले गया भाई, गुडविल एक्स में लिखो टू रियलाइजेशन, और कोई कुछ ले गया, बिल्कुल बी आर कौन ले गया, यहां लिखो। समझ में आई बात आपको? यानी एसेट्स को बेचा जा भी सकता है और नहीं भी, नहीं बेचा गया तो टेंशन नहीं है। अब कुछ बच्चे बोलते हैं सर एक लाख का एसेट्स था, डेढ़ का बिका, पचास का प्रॉफिट। भाई तुम्हें दिमाग नहीं लगाना, वो ऑटोमेटिक एडजस्ट हो गया है। एक लाख का एसेट्स था, सत्तर का बेच दिया, तीस का लॉस, नहीं सोचना, रिवैल्यूएशन अकाउंट से बाहर निकलो। ये है डिसोल्यूशन। हमें बस ये लिस्ट बनाना, ये एसेट्स इतने का था और इतने का बिक गया, दैट्स इट. कितने का बिका, कितना प्रॉफिट लॉस, हमें नहीं मतलब कुछ भी उससे। और कोई पार्टनर ले गया तो यहां डबल एंट्री कैसे करेंगे, जो पैसा बैंक में आया बैंक में पहुंच गया, और जो पार्टनर लेके गया उसके पार्टनर कैपिटल को क्या कर दिया मैंने, कम कर दिया, माइनस। अब बात आ जाती है एसेट्स का काम खत्म हो गया, अब क्या करना है इसमें, लाइबिलिटी, लाइबिलिटी को पे करना है। लाइबिलिटी का भी पेमेंट दो तरीके से हो सकता है, या तो मैं कैश में दे दूंगा, या फिर बैंक, या फिर हो सकता है पार्टनर बोले मैं दे देता हूं।
पार्टनर बोले मेरे पास पैसा पड़ा हुआ है, मैं ही दे देता हूं इसको। जब पार्टनर एसेट्स ले जा रहा था तो उसका कैपिटल क्या हो रहा था? जब वो लाइबिलिटी पे करेगा तो फर्म बोलेगा यार तूने लाइबिलिटी भी पेड किया था और घर से कैपिटल भी, तो तेरा कैपिटल बढ़ा देते हैं, तो किधर आ जाएगा? बाय में। तो लाइबिलिटी पेड बात करने की कर रहे हैं तो यहां पे आएगा टू, टू बैंक लिखेंगे। सबसे पहले मैंने लिख दिया क्या? क्रेडिटर, पेमेंट हो गया ये लो। बिल्स पेबल क्या बोलता है? एक्स मैं पेमेंट कर दूंगा, चिंता मत करो। किसने रिस्पॉन्सिबिलिटी ले लिया? एक्स ने। तो उसके लिए मुझे क्या लिखना होगा? टू एक्स कैपिटल और ब्रैकेट में बिल्स पेबल और यहां लिख दिया। अभी डबल एंट्री करेंगे, पहले मैं सिंगल कर लेता हूं। उसके बाद बैंक लोन के बारे में क्वेश्चन ने कुछ बोला ही नहीं, तो आपको ईमानदार बनना है बिजनेस बंद करते टाइम पे। अगर आपका कोई एसेट्स नहीं बिक रहा तो चिंता मत करो। अगर कोई लाइबिलिटी के बारे में क्वेश्चन में ना बोला जाए तो आपको पेमेंट करना है उसको। बैंक लोन के बारे में नहीं बोला, बैंक लोन में आप ईमानदारी से जाओगे और बोलोगे कितना पैसा दे दोगे आप, यानी जितने का यहां था उतना ही पेमेंट आप कर दोगे। यानी बैंक लोन का आपको क्वेश्चन बोले, बैंक लोन नहीं, इनफैक्ट कोई भी लाइबिलिटी, क्रेडिटर के बारे में कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, क्रेडिटर यहां पे पचास हजार रुपए का है, क्वेश्चन ने बोला ही नहीं है पेमेंट करना ही नहीं करना, करना पड़ेगा। कितने रुपए? पचास हजार। लेकिन एसेट्स एक लाख रुपए का है, क्वेश्चन में बोला ही नहीं है कि बिका ही नहीं बिका, मान लो कितने का बिका होगा? जीरो का। यानी किसी भी लाइबिलिटी के बारे में पेमेंट करना है कितने रुपए का नहीं बताया गया तो आप पेमेंट कर दोगे। और अगर एसेट्स के बारे में बेचने के बारे में नहीं बताया तो कितने का मान लोगे आप? जीरो का। ये मुद्दे की बात है यहाँ पे। अब इतनी मेहनत जो कर रहा है, जो चिल्ला रहा है, वो कौन है? या तो सीए होगा या एडवोकेट, उसको पैसे दोगे या नहीं दोगे? तो दोगे तो उसको फीस देंगे, उसको बोलेंगे डिसोल्यूशन फीस या एक्सपेंस बोल दो आप। या फिर वो क्या कर रहा है? रियलाइजेशन एक्सपेंस। इसका एक और बहुत अच्छा नाम है winding up expense. Winding up का मतलब क्या होता है? बंद करना, ठीक है ना। तो ये सारा खर्चा हमने पेमेंट किया है, समझ रहे हो बात को? तो इससे पैसा गया होगा, जेब से पैसा गया होगा, तो पैसा जाएगा तो आप अपने पॉकेट से दोगे नहीं, क्योंकि आपके जेब में पैसे ही नहीं है। पैसे कहां पड़े हैं? तो बैंक से ही निकालो। तो बाय साइड में लिखेंगे हम, पेमेंट यहां से जाएगा बाय सन्ड्री, या तो पहले लिखेंगे रियलाइजेशन और रियलाइजेशन के बाद सन्ड्री लाइबिलिटी, मैं शॉर्ट फॉर्म यूज कर रहा हूं यहां पे, यानी जो ये टोटल है ना यही उठा के यहां रख देंगे। बताइए कोई दिक्कत? इसके बाद पार्टनर्स ने बेचारे ने अपने घर से पैसे लाके बिल्स पेबल का पेमेंट किया था, तो पार्टनर्स का कैपिटल बढ़ा देंगे। क्यों बढ़ा भाई? रियलाइजेशन की वजह से। किसके? बिल्स पेबल की वजह से। किसने दिया? एक्स ने दिया।
समझ में आया? इसका मतलब क्या, इससे मतलब निकाले सिंपली बात, अगर कोई पार्टनर पैसे देगा हमें, यानी कोई पार्टनर अगर एसेट्स को लेके जाएगा तो उसके कैपिटल पे क्या प्रभाव पड़ेगा? डेबिट हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? सिंपल सी बात है भाई, पार्टनर्स का कैपिटल कम होगा। अगर कोई पार्टनर अपने घर से लाके पैसे का पेमेंट करेगा तो उसका कैपिटल क्या हो जाएगा? क्रेडिट कर देंगे। सिंपल सी बात है। हाँ बिल्कुल। अब इसके अंदर देखा जाए तो सारा का सारा मैंने एडजस्टमेंट डन कर दिया है और पेमेंट भी कर दिया है मैंने। अब मेरे हाथ में ऐसा कुछ भी नहीं बचा जो कि हाँ सर इसमें तो आपने गिन लिया, इसको चेक करनी करेंगे कि बिल्कुल करेंगे, क्रेडिटर हो गया, बिल्स पेबल हो गया, लोन हो गया, सब कुछ चेक करना है। अगर कुछ नहीं हुआ तो करो पेमेंट, है ना, हो गया। ये दो तो रह गया, तो ये दोनों कभी भी रियलाइज नहीं होगा। इसको सिर्फ अकाउंट क्लोज करने के लिए क्या प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स, आप खुद समझो, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स तो अंदाजा होता है कि इतना पैसा डूब सकता है, तो उस अंदाजे की वजह से आप एक क्या करते हो, एंट्री क्रिएट कर देते हो, और एंट्री क्या क्रिएट करते हो, क्रेडिट कर देते हो। तो यहां पे मैंने बाय साइड में करके उसको खत्म किया है। बाय का मतलब डेबिट होता है, एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में ट्रांसफर। अब मैं आपसे पूछूंगा कि यहां पे मुझे सिंपल सिंपल बात बताना, जो ये सारी एंट्री है क्या यही एंट्री बेचने की है? नहीं है। ये कहां से लेके आए हो? बैलेंस शीट में। ये एंट्री है क्या बेचने की है? ये नहीं, कहां से लेके आए हो? बैलेंस शीट में। तो इस एंट्री को बोलते हैं ट्रांसफर एंट्री। इस एंट्री को क्या बोलेंगे? अगर बोला जाए जी ट्रांसफर एंट्री करके दिखाइए तो क्या ऐसे एंट्री करेंगे? Realisation account debit to building to stock to machinery to debtor to patent to goodwill to BR to investment, सबके आगे अमाउंट लिखा और रियलाइजेशन में टोटल डाल देंगे। अब आप देखो रियलाइजेशन टू क्या बोला मैंने, यानी बिल्डिंग जा रहा है, क्योंकि बिल्डिंग क्या है, एसेट्स, और एंट्री में क्या कर रहे हैं हम इसे, क्रेडिट। तो जब क्रेडिट हो रहा है एसेट्स में तो दिमाग लगाओ, लॉजिक लगाओ, एसेट्स तो डेबिट होना चाहिए, लेकिन यहां क्रेडिट हो रहा है तो इसका मतलब एसेट्स अब जाने की तैयारी कर रहा है, ये जा रहा है, ठीक है ना। अब एसेट्स चला गया हमारे पास से, अब क्या आएगा, पैसा। पैसा में हमें बिल्डिंग से भले ही पैसा मिला है तो हम ऐसा नहीं करेंगे बिल्डिंग अकाउंट डेबिट, पैसे में तो बैंक मिला है, बैंक अकाउंट डेबिट किसकी वजह से, रियलाइजेशन। तो इसकी एंट्री कैसे करनी होगी हमें, हमें करना होगा PFD to realisation, IFR to realisation, creditor to realisation, BP to realisation, bank loan to realisation, और इन सब की एंट्री पता है कैसे करेंगे, बैंक टू रियलाइजेशन। हमें यह मतलब नहीं है कि बिल्डिंग से पैसा आया या स्टॉक से पैसा आया या फिर इन्वेंट्री से पैसा आया। इसकी जनरल एंट्री कैसे करोगे इसकी बताओ, रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट या फिर ये पार्टनर्स कैपिटल डेबिट, आपने बताया था ना यहां करा है डेबिट, तो X capital account debit to और Y capital account debit to journal entry की तो मैं अलग से क्लास लूँगा, अभी तो मैं सिर्फ आपको थोड़ा सा मान के चलो हिंट दे रहा हूँ बस। मैं जर्नल एंट्री ऐसा मत सोचना जर्नल एंट्री समझ ही नहीं आया आज तो क्लास के अंदर, कराए नहीं तो आएगा कहाँ से, ये बात समझ लेना आप, ठीक है। तो पहले आपका क्या हो गया, ये लेजर का समझ में आ गया सारे एसेट्स। अब यहाँ से कुछ ना कुछ तो बैलेंसिंग फिगर निकलेगा ना, जो बैलेंसिंग फिगर निकलेगा उसे बोलेंगे हम लॉस, और उस लॉस को बांट दिया जाएगा किसमें, एक्स और वाई में। किस रेशो में, एक ही रेशो तो है, उसी रेशो में बांटेंगे, ओल्ड रेशो में। और अगर इधर आता है लॉस कहां से, इधर प्रॉफिट आता है, अब भी हां में हां कर रहे हो बस, इधर क्या आएगा प्रॉफिट, और इस साइड निकलेगा तो, तो इधर आ गया प्रॉफिट, प्रॉफिट एक्स, एक्स और वाई का हो गया। इस प्रॉफिट को हम क्या करेंगे, डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे पार्टनर में, और इधर आ जाएगा बाय साइड में बाय रीवैल्यूएशन, और ब्रैकेट में लिख देना आप प्रॉफिट। ये लो जी मैंने यहां लिख दिया, कोई दिक्कत यहां तक? हाँ, रिवैल्यूएशन लिख दिया क्या, रियलाइजेशन, रियलाइजेशन, ठीक है ना, यहां तक कोई दिक्कत? ये अकाउंट भी क्लोज हो गया। एग्जाम में छह नंबर में सिर्फ ऐसा भी हो सकता है ये अकाउंट आना है, तो फटाफट क्या करना है, बैलेंस शीट में से एसेट्स लिखना है, लाइबिलिटी लिखना है, कितने कितने का पेमेंट किया लिखो और क्लोज करो, खत्म कहानी। थीम यही है। अब एसेट्स को बेचा कैसे जाएगा उसका थोड़ा बोलेगा कि डेप्रिशिएट हो गया एसेट्स ऐसे बेचा गया, एसेट्स हमने एक लाख का था बीस हजार का बेचा, तीस हजार का बेचा, ऐसा कुछ एडजस्टमेंट होगा, वो तो धीरे धीरे क्वेश्चन के साथ साथ हम सीख जाएंगे वो। अब पार्टनर्स कैपिटल को बंद करते हैं, तो मान लेते हैं पार्टनर्स कैपिटल को जब बंद करने गए तो यहां पे आया टू, एक्स का बैलेंस टू में निकल रहा है, तो बताइए क्या लिखा जाए, टू बैलेंस
बैलेंस ही आएगा बस।
टू बैंक आएगा। बैलेंस सीडी तो आ ही नहीं सकता, सीडी का मतलब क्या होगा, बैलेंस कैरी डाउन हो जाएगा, है ना, तो टू बैंक आएगा। टू बैंक का मतलब मैंने बताया था जब डेबिट में आए ना आपका बैलेंस तो देना है, पेड करना है, अभी लिखवाया था। तो वैसे भी देखो टू है, इसको दूसरे अकाउंट में शिफ्ट करना है हमें, तो किधर आ जाएगा, बाय साइड में, बाय पार्टनर्स कैपिटल, और ये आ गया।
तो बाय
समझे बात। इसका बैलेंस मान लेते हैं इधर निकल गया, बाय क्या नाम से निकालेंगे, तो बैलेंस किधर भी निकल सकता है इसका, तो जब क्रेडिट में होता है तो घर से लेके आएगा, तो इसलिए घर से लेके आएगा तो बैंक बढ़ जाएगा, पार्टनर्स कैपिटल, और ये सिंपल देखो अगर इधर बैलेंस निकला तो इधर ट्रांसफर कर देंगे, इधर बैलेंस निकला तो, अब जब इन दोनों अकाउंट का टोटल करेंगे तो एक मैजिक होगा और ये दोनों इक्वल मैच हो जाएगा, यही मैजिक है, ठीक है। समझ में आई बात आपको? ये क्या था हमारा पूरा पूरा कॉन्सेप्ट और पूरा पूरा एक फॉर्मेट टेंटेटिव आइडिया जो मैंने आपको दिया है। तो एक हमारा है रियलाइजेशन अकाउंट, एक हमारा है पार्टनर्स कैपिटल और एक है हमारा बैंक अकाउंट। रियलाइजेशन अकाउंट बनाने से पहले सारे एसेट्स को लिख लो, और लाइबिलिटी को लिख लो। लेकिन कुछ एसेट्स नहीं लिखे जाएंगे जो पहले बता दिए मैंने, तो वो एसेट्स नहीं लिखे जाएंगे तो ऐसा मतलब नहीं है कि उसे भूल जाएंगे, वो दूसरे अकाउंट में जा सकता है, जैसे एक बैंक या कैश में चला जाएगा या फिर पार्टनर्स कैपिटल में। सेम सारा लाइबिलिटी यहां लिख लेंगे, जो लाइबिलिटी यहां नहीं लिखा वो कहां पहुंच जाएगा, पार्टनर्स कैपिटल में। एसेट्स को बारी बारी करके बेचेंगे, ये कहां लिखा होगा, एडजस्टमेंट के अंदर। सेम लाइबिलिटी को बारी बारी करके पे कर देंगे, कहां लिखा होगा, एडजस्टमेंट में। जिस लाइबिलिटी के बारे में कुछ ना बोला हो क्या उसका पेमेंट करेंगे हम? बिल्कुल पेमेंट कर देंगे। जिस एसेट्स के बारे में कुछ नहीं बोला हो क्या उसका हम रियलाइज करेंगे? नहीं, मान लेंगे जीरो रुपीज का हमारा वो बिका, बिका ही नहीं मतलब के, ठीक है। यहां से आएगा प्रॉफिट, इधर लॉस पार्टनर्स कैपिटल में ट्रांसफर हो गया। तो ये पूरा चैप्टर थीम है, जिसको ये समझ में आ गया ना तो आप सभी ने पता है क्या, आप सभी ने कर रखा है बहुत सारे एडजस्टमेंट। आपने एडमिशन में एडजस्टमेंट करा है, रिटायरमेंट में एडजस्टमेंट करा है, डेथ में एडजस्टमेंट करा है। तो एडजस्टमेंट का मतलब क्या होता है, ये एसेट्स ये हो गया, ये लाइबिलिटी ये हो गया। तो हमें यही तो पता करना है कि ये एसेट्स क्या हुआ, वही तो इधर लिखेंगे, और ये लाइबिलिटी का क्या हुआ वो इधर लिखेंगे। सिंपल सा बात है हमारा, ठीक है ना। तो आप फटाफट से एक बार नोट करिए आप, आपका था ये रियलाइजेशन का फुल कॉन्सेप्ट स्टार्टिंग से लेके एंड तक। मेरे हिसाब से किसी को कोई मुश्किल, कोई समस्या, डाउट है तो पूछ सकते हैं, नोट कर लीजिए।
ये संडे एसेट लायबिलिटी बैंक में आ गया।
नहीं, सन्ड्री एसेट सही है,
हाँ हाँ वही मतलब जब पैसे आए इस तरफ, पैसे आए उधर आ गया, पैसे गए उधर आ गया, और वो फीस दी उधर आ गया, प्रॉफिट उधर आ गया, वो पीएफडी और आईएफआर कहाँ गया?
इस तरफ ये बैंक में आ गया। हाँ हाँ ठीक है, ये तो अकाउंट क्लोज किया है। ये कभी हमारा पहले क्या हुआ करता था, देखिए जनरल एंट्री क्या करोगे इसका, पीएफडी का, पीएफडी डेबिट टू रियलाइजेशन, और पीएफडी होता क्या है, क्रेडिट, और यहां कर दिया डेबिट, तो पीएफडी अकाउंट क्लोज हो गया, क्योंकि पीएफडी कुछ नहीं है, एक सोच है आपकी। प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स ना तो एसेट्स है ना लाइबिलिटी, आपकी एक सोच है। उस सोच को जो अकाउंट आपका ओपन रह गया था उसको कैंसिल करने के लिए यहां करते हैं हम, ठीक है ना। फटाफट से एक बार आप नोट करिए इसको, फॉर्मेट पूरा अच्छे से नोट करना है, साफ साफ।